हेलो दोस्तों, मेरा नाम है तंजीम और आप देख रहे हैं Tanu Superstar. दोस्तों, आज मैं इन्वर्टर की ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही कॉमन है और हर इन्वर्टर में हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास जो इन्वर्टर है वो है अराइस का। तो इन्वर्टर कौन सा है ये मायने नहीं रखता, बाकी जो प्रॉब्लम है इसमें वो प्रॉब्लम हर इन्वर्टर में आ जाती है। तो फ्रेंड, प्रॉब्लम ये है कि ये इन्वर्टर जो है चार्जिंग पे जो है कट कर देता है थोड़े टाइम के बाद, और जब लाइट चली जाती है उसके बाद जैसे हम यूज़ करते हैं इन्वर्टर को, उसके बाद थोड़े टाइम के बाद ये अपनी सप्लाई जो है बंद कर देता है, मतलब कट कर जाता है। तो ये प्रॉब्लम क्या आती है, तो अगर आ, ऐसी प्रॉब्लम आपके इन्वर्टर में आए तो आपको सबसे पहले करना क्या है कि इन्वर्टर चार्ज क्यों नहीं करता है। चार्ज इसलिए नहीं करता है, सबसे पहले आप यहाँ पर अपना फ्यूज़ चेक करें। अगर फ्यूज़ जो है जला हुआ है या फिर उसका जो शीशा जो होता है वो चटका हुआ है तो समझो कि आपका फ्यूज़ उड़ चुका है। अगर दूसरी चीज़ अगर चार्ज नहीं कर रहा है तो सबसे पहले आप यहाँ पे ये जो फ़ैन है, इस फ़ैन के सामने इस तरीके से आप हाथ लगाइए, ये जो है गर्म हवा जो है बाहर फेंकता है ये फ़ैन, मतलब अंदर जितनी भी हीटिंग होती है उसको निकाल कर ये बाहर करता है। तो यहाँ पर हाथ लगा के चेक करें कि आपका जो फ़ैन है वो चल रहा है या नहीं चल रहा है। अगर नहीं चल रहा है तो प्रॉब्लम यहीं से है। तो इस इन्वर्टर में जो प्रॉब्लम है वो यहीं पे है, इसका जो फ़ैन है वो ख़राब हो चुका है और अंदर इतनी ज़्यादा हीट हो जाती है जिसके कारण ये कट कर जाता है। मैं अभी यहाँ पर इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब आप यहाँ पर देखिए, अगर मैं इसको ऑन करता हूँ, यहाँ पर देखिए इन्वर्टर जो है मैंने ऑन कर दिया है, यहाँ पर लाइट ग्लो कर रही है और आवाज़ से ही पता लगता होगा। लेकिन यहाँ पर मैं चाहे कितना भी लोड डाल दूँ, इसका जो फ़ैन है वो नहीं चल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, जब बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है इसको इन्वर्टर ऑन किए तो अंदर जितनी भी हीटिंग होती है उसके थ्रू जो है ये कट कर जाता है और फिर ये सप्लाई देना बंद कर देता है। ये देखिए फ़ैन अभी जाम है, बिल्कुल नहीं चल रहा है। तो ऐसी स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, और ऐसी प्रॉब्लम को हमें किसी को मिस्त्री को दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फिर तो वो ज़्यादा पैसे बना देगा, आप लेके भी जाएंगे। तो ऐसी प्रॉब्लम को आप घर में ही सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपका फ़ैन वर्क नहीं कर रहा है, नहीं चल रहा है, तो आपको क्या करना है, ये मार्केट से ले लेना है। ये 50 से 80 रुपये तक का आपको मिल जाएगा ईजिली। देख लीजिएगा फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड। तो अब हम इस फ़ैन को जो है रिप्लेस करके दिखाते हैं, फिर देखते हैं ये कैसा वर्क करता है। तो फ़ैन को रिप्लेस करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, इसके ऊपर से जो ये ट्रांसफार्मर की जो वायर गई है इसको हमें निकाल लेना है। उसके बाद फ़ैन को ईज़िली निकाल लेना है। देख लीजिए, मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ।
ये देखिए गाइस, इसको कुछ इस तरीके के स्क्रू आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर दे, ये देखिए इस तरीके का पेचकस लीजिए और यहाँ पर इसकी नोक पे रख के इसको दबा दीजिए, ये ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगा बहुत ही ईजिली। ये ज़्यादातर लोगों से नहीं खुल पाता है, तो इसका जो है बेस्ट ट्रिक जो है खोलने की वो यही है कि इसको जो है इसको दबाने की कोशिश मत करिएगा, बस खाली इसके ऊपर ये लगाइएगा और इसको दबा दीजिए टाइट से। ये देखिए बहुत ईजिली आप इसको खोल पाएंगे। तो हमने क्या करना है, ये फ़ैन को निकाल लेना है। बहुत ही ईजिली आप ये काम घर पे कर सकते हैं, किसी मिस्त्री को दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मिस्त्री को दिखाएंगे तो वो आपको छील देगा, काट देगा। यहाँ देखिए इस फ़ैन की हालत जो है डाउन हो चुकी है, ये फ़ैन हो चुका है ख़राब। अगर मैं इसको खोल के दिखाऊं अंदर से तो ये देखिए दोस्तों, इसकी जो मोटर की जो वायर है अंदर की वो जल चुकी है बिल्कुल। ठीक है फ्रेंड, तो ये फ़ैन तो हमारा ख़राब हो चुका है। तो चलिए अब इसको कर लेते हैं हम रिप्लेस। रिप्लेस करने के लिए इसमें जो है कनेक्टर नहीं दिया गया, तो कनेक्टर हमें इसमें से निकालना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ से हम कनेक्टर निकाल लेते हैं। बहुत ही ईजी है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। यहाँ आप देख रहे हैं, बस कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको पॉजिटिव एंड नेगेटिव देख के वायर को जोड़ देना है। ये मैंने पॉजिटिव पॉजिटिव कर दिया, बस खाली कलर मैच करके आपको तार लगा देने। ठीक है गाइस, मैंने कुछ इस तरीके से लगा दिया है। दोस्तों ये जो स्टिकर लगा हुआ है, ये वाली साइड हमें इस इस तरीके से रखनी है। ठीक है, इतनी बात आप ध्यान में रखिएगा, ये वाली साइड हमें इस तरीके से रखनी है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड, फिटिंग कैसी आई है। तो हमने जो है ये वाला वायर भी कनेक्ट कर दिया है और इसको हम इस तरीके से रखेंगे कुछ, ताकि ये वायर जो है वो हीट सिंक में ना लगे। तो चलिए यहाँ पर इसका कनेक्टर दिया हुआ है, अब मैं इसके कनेक्टर को कर देता हूँ कनेक्ट। ठीक है फ्रेंड, यहाँ फिटिंग कंप्लीट हो चुकी है हमारी और हमने कनेक्टर को लगा दिया है। अब बारी आती है टेस्टिंग की। तो चलिए मैं इसका पावर जो है ऑन कर देता हूँ। ये देखिए ऑन हो चुका है और फ़ैन यहाँ पर चल गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर मैं माइक लगा के दिखाता हूँ कि कितनी हवा लग रही है यहाँ पर।
जैसे कि आपको समझ में आ गया होगा। और ये फ़ैन जो है बिल्कुल बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, बिल्कुल साइलेंटली चलता है ये फ़ैन, कोई आवाज़ नहीं करता है। तो अभी मैंने इसको बंद कर दिया है, यहाँ पर देखिए फ़ैन भी रुक गया। अब जो है ये देखिए चालू हो चुका है। मतलब ये कि सारी प्रॉब्लम जो थी वो इस फ़ैन से थी। अब मैंने इस फ़ैन को जो है रिप्लेस कर दिया है। अब यहाँ पर सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है।
तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो? वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।